Thank you so much यार, आप मेरी वीडियोस का वेट करते हो और वीडियोस को लाइक करते हो, thank you so much. So आज की इस वीडियो में Vivo V20 versus Xiaomi Mi 11i के बीच में हम speed test करने वाले हैं। और दोनों भी फ़ोन में आपको पता है कि mediatek Dimensity 920 का प्रोसेसर देखने को मिलता है, उसके बावजूद देख लेते हैं कौन सा फ़ोन फास्ट देखने को मिलता है। Mi 11i में आपको Mi 12.5 enhance version देखने को मिलता है, v23 में आपको फन टच OS 12 देखने को मिलता है एंड्रॉयड 12 के साथ, और mi 11i में आपको एंड्रॉयड 11 देखने को मिलता है। बट यहाँ पे वाइब्रेशन मोटर की बात करें तो देख सकते हो टक टक फील करवाता है mi 11i में, बट बहुत ही बेकार वाइब्रेशन मोटर v23 में देखने को मिलती है। Dimensity 920 का फिर से देखने को मिलता है और AnTuTu benchmark score almost same ही आते हैं जब mi 11i में आप परफॉर्मेंस मोड ऑन करके AnTuTu को रन करते हो। बाकी single score multi score Geekbench के देख सकते हो। और CPU throttling में सेम ही परफॉर्म करते हैं 87%, बट यहाँ पे मैक्सिमम मिनिमम एवरेज स्कोर आपको बेटर v23 में देखने को मिल जाते हैं। बाकी गाइज रीड राइट स्पीड भी आपको Xiaomi Mi 11i में बेटर देखने को मिलता है। और यहाँ पे बात करें डिस्प्ले की, दोनों भी फ़ोन में आपको AMOLED display देखने को मिलता है, बट 120 हर्ट्ज़ का डिस्प्ले रिफ्रेश रेट Mi 11i में देखने को मिलता है, तो 90 हर्ट्ज़ v23 में देखने को मिलता है। तो चलो स्टार्ट कर लेते हैं रिबूट टेस्ट से और देख लेते हैं सिस्टम के अंदर कौन सा फ़ोन सबसे पहले बूट हो जाता है। लाइक का टारगेट 1000 रखते हैं, कर देना यार, 1000 ज़्यादा नहीं होते हैं। तो mi 11i सबसे पहले यहाँ पे बूट हो चुका है और vivo को लगभग 20 सेकंड लगे थे यहाँ पे, 20-22 सेकंड के आसपास। उसके बाद ये v23 boot हो गया। तो बूटिंग में क्लियरली विनर है Mi 11i। Mi 11i में आपको साइड माउंटेड फिजिकल फिंगरप्रिंट देखने को मिलता है, तो v23 में आपको इन डिस्प्ले देखने को मिलता है। बात करें स्पीड की, नो डाउट यार दोनों के भी फास्ट है, बट फिजिकल फिंगरप्रिंट फास्ट होता है एज यूजुअल। तो यहाँ पे डिले थोड़ा सा हल्का सा फास्ट देखने को मिलता है आपको Xiaomi Mi 11i का फिंगरप्रिंट। बाकी v23 का भी फिंगरप्रिंट का स्पीड मुझे गजब लगा, यहाँ पे कोई भी दिक्कत नहीं है, स्लो तो बिल्कुल नहीं है। उसके बाद काइनमास्टर ऐप से सेम साइज़ का सेम लेंथ का एक वीडियो क्रिएट करते हैं और रन कर लेते हैं सेम टाइम पे, देख लेते हैं कौन सा फ़ोन फिनिश कर पाता है। दोनों भी फ़ोन 4K तक वीडियो एडिटिंग सपोर्ट कर लेते हैं काइनमास्टर में। तो सेम साइज़ का वीडियो यहाँ पे मैंने बनाया है, साइज़ देख सकते हो। तो स्टार्ट कर लेते हैं यहाँ पे रेंडरिंग को, 1 2 3 और गो। तो यहाँ पे गाइस देख सकते हो कि Xiaomi Mi 11i ने 1 मिनट 8 सेकंड के बाद वीडियो को फिनिश किया और उसी सेम वीडियो को यहाँ पे v23 ने लगभग 1 मिनट अठारह सेकंड लगाए, मतलब दस सेकंड का यहाँ पे डिफरेंस था, टेन सेकंड का ओनली डिफरेंस था। तो यहाँ पे वीडियो रेंडरिंग में आपको थोड़ा सा हल्का सा फास्ट xiaomi Mi 11i देखने को मिल जाएगा। दोनों भी फ़ोन सेम वाईफाई नेटवर्क से कनेक्टेड है। तो कर लेते हैं इंटरनेट speed test, मतलब internet base app opening speed test. सबसे पहले गाइज यहाँ पे मैंने एक चेंज किया है, Xiaomi Mi 11i में मैंने जो ग्लोबल एनिमेशन रहते हैं, मतलब जो ऐप ओपनिंग क्लोजिंग के एनिमेशन रहते हैं उसको बंद कर दिया है, क्योंकि v23 में ऐप ओपनिंग क्लोजिंग एनिमेशन नहीं देखने को मिलते, तो टेस्ट बन जाए फेयर, इसलिए मैंने Xiaomi Mi 11i के जो एनिमेशन है ऐप ओपनिंग के वगैरह वो मैंने बंद कर दिए है। तो स्टार्ट कर लेते हैं system base phone app V23। दोनों में भी गूगल डायलर देखने को मिलता है, चिल्ला के बता देता है कि आपको कॉल रिकॉर्ड किया जा रहा है। मैसेज सेम सेम था, सेटिंग mi 11i ने पहले ओपन किया, उसके बाद फोटो, तो यहाँ पे हल्का सा mi 11i लगा, बट इतना ज़्यादा डिफरेंस नहीं था। कैमरा ऐप ऑलमोस्ट सेम ही था। तो सिस्टम बेस ऐप ओपनिंग में आपको ज़्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिलता बिल्कुल भी। उसके बाद कर लेते हैं internet base app opening, Facebook, तो यहाँ पे भी फिर से सेम। ओके, एक पोस्ट ओपन करके रख देता हूँ, रैम मैनेजमेंट टेस्ट के लिए काम आएगा। इंस्टाग्राम फिर से सेम। और गाइस अभी तक इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो कर लीजिए यार, यहाँ पे भी मैं इंटरेस्टिंग रील्स अपलोड करता रहता हूँ। ट्विटर फिर से सेम, यहाँ पे भी कोई डिफरेंस नहीं है। और आपका कोई भी क्वेश्चन हो तो ट्विटर पे मुझे डायरेक्टली टैग कर सकते हैं, आपको आंसर देखने को, मतलब मैं आंसर दे दूंगा। उसके बाद फ्लिपकार्ट, तो यहाँ पे हल्का सा मुझे लगा था Xiaomi Mi 11i, but इतना डिफरेंस बड़ा काउंट नहीं कर सकता, बड़ा डिफरेंस नहीं तो क्या काउंट करेंगे। अमेज़न भी सेम था, क्रोम विद वेबसाइट, तो यहाँ पे v23 ने पहले ओपन किया। Play Store same almost, YouTube same. और सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ यार सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि आपके लिए मैं खुद के पैसों से फ़ोन खरीदता हूँ। उसके बाद अमेज़न प्राइम, तो यहाँ पे v23 ने पहले ओपन किया। स्पॉटिफाई Xiaomi Mi 11i ने पहले ओपन किया यहाँ पे, तो सब्सक्राइब गाइस ज़रूर कर लेना। गेम सबवे सर्फर सेम यार, सेम सेम, पूरा कांटे का टक्कर चल रहा है, दोनों के पास दो दो पॉइंट है। टेम्पल रन तो यहाँ पे हल्का सा था mi 11i आगे, बट यार इतना काउंट नहीं कर सकते। कॉल ऑफ ड्यूटी तो यहाँ पे क्लियरली xiaomi Mi 11i ने पहले ओपन किया, क्लियरली क्लियरली। उसके बाद एस पॉइंट नाइन और यहाँ पे क्लियरली v23, फिर से तीन तीन, फिर से टक्कर ज़बरदस्त चल रहा है यहाँ पे। बी जी एम आई मतलब इंडियन पबजी, तो यहाँ पे तो पता चल ही जाएगा। तो यहाँ पे है आपका Xiaomi Mi 11i, yes. तो गाइज लिटरली बता रहा हूँ कि Xiaomi Mi 11i हल्का फुल्का फास्ट ऐप्स ओपन करता है, जैसे कि देख सकते हो, बट इतना ज़मीन आसमान का फ़र्क नहीं होता है दोनों के भी फ़ोन के ऐप ओपनिंग में। और यहाँ पे गाइज बात करें ग्राफिक सेटिंग सपोर्ट की, दोनों भी phone smooth plus extreme support करते हैं बी जी एम आई में, मतलब स्मूथ में ही आपको ओनली सिक्सटी एफ पी एस देखने को मिल जाएगा, बाकी एच डी आर में आपको फोर्टी एफ पी एस ही देखने को मिल जाएगा। बाकी गेमिंग रिव्यू अपने Madan Gaikwad गेमिंग चैनल के ऊपर आएगा, लिंक आपको मिल जाएगा या आप डायरेक्ट यूट्यूब पे सर्च कर सकते हैं। तो कर लेते हैं रैम मैनेजमेंट टेस्ट। सबसे पहले बी जी एम आई दोनों फ़ोन के मेमोरी में था, एस पॉइंट नाइन दोनों फ़ोन के मेमोरी में देखने को मिलता है, कॉल ऑफ ड्यूटी दोनों फ़ोन के मेमोरी में आपको देखने को मिलता है, टेम्पल रन दोनों फ़ोन के मेमोरी में आपको देखने को मिलता है, सबवे सर्फे दोनों फ़ोन के मेमोरी में था, यहाँ पे स्पॉटिफाई दोनों फ़ोन के मेमोरी में था, अमेज़न प्राइम भूल चुके हैं, यूट्यूब भूल चुका है mi 11i but अभी भी है v23 के मेमोरी में, ओके। उसके बाद प्ले स्टोर दोनों फ़ोन के मेमोरी देखने को मिलता है, क्रोम विथ वेबसाइट दोनों फ़ोन ने फिर से रिलोड किया, अमेज़ॉन दोनों फ़ोन ने फिर से रिलोड किया, फ्लिपकार्ट दोनों फ़ोन के मेमोरी देखने को मिलता है, ट्विटर दोनों फ़ोन के मेमोरी में देखने को मिलता है, इंस्टाग्राम दोनों फ़ोन के मेमोरी में आपको देखने को मिल जाता है, और फेसबुक दोनों फ़ोन के मेमोरी में देखने को मिलता है। तो रैम मैनेजमेंट टेस्ट में भी, मतलब रैम मैनेजमेंट में भी इतना डिफरेंस नहीं है, vivo के पास एक पॉइंट है बस। बट गाइज ओवरऑल मैं बात करूँ दोनों ही फ़ोन में सेम Dimensity 920 देखने को मिलता है, दोनों ही फ़ोन ऑलमोस्ट सेम परफॉर्म करते हैं, बट MIUI अभी भी फन टच ओ एस बारह से हल्का सा ज़्यादा ऑप्टिमाइज है। यस, हल्का सा ऑप्टिमाइज होने की वजह से इसमें फास्ट ऐप ओपन होते हैं हल्के से हल्के से, बट ज़्यादा इतना डिफरेंस नहीं है। बाकी v23 में कैमरा बेटर है तो कैमरा ही ख़राब है Xiaomi Mi 11i में, बाकी Xiaomi Mi 11i में बहुत सारी चीज़ें आपको बेटर देखने को मिलती है। इन दोनों फ़ोन के बीच में फुल कंपैरिजन चाहिए कि नहीं मुझे ज़रूर कमेंट करना, जितना ज़्यादा कमेंट आएगा मैं सीरियसली लेके वीडियो बनाऊंगा। बाकी कमेंट करके बताना कि ये वीडियो आपको कैसे लगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद दोस्तों।